इसलाम अलेकुम जनाब रिस्क बहुत से लोगों ने इस लफ्ज को ना या तो बहुत नेगिटिव कर दिया है या कुछ लोगों इसको बहुत ही जादा अपने लिए पॉजिटिव कर दिया तो मैं इसको थोड़े अपनी इंडेस्टेंडिंग आप से शेयर करना चाहता हूं बिजनेस में जब भी हम रिस्क की बात करते हैं तो कुछ लोग क्या कहते हैं कि भाई रिस्क का मतलब तो सिर्फ खत्रा है तो ऐसा नहीं है रिस्क का मतलब होता है चांस लेना किसी भी चीज़ को अगर खाली सुर्दू में जाके देगे हैं जो खम इसका मतलब निकल कर और दूसरा शक्स कहता है कि भाई, नहीं नहीं, मैं तो सब्सक्राइब करता है, जान पर नहीं खेला हूं। पहले वाले आ यह पार वाला game खेला है लेकिन third वाला बहुत safe है और उसके success के chances भी जाता हैं तो कोई business करता है या कोई भी business man 目前 यहांगे बिजनेसमें को अब कभी वे आपका एक पैसे vast निकरेगा है तो सिवनस करेह से बहुत सोच समझ के फिर वो डिसीजन लेता है तो बैठा नहीं रहता लेकिन वह आखे बंद करके हर जगा पर ट्राइब निकलता है फिर कुछ लोगों ने ट्रम बना ली कि रिस्क इस इक्वल टू अरभी वाला रिस्क यानि जितना बड़ा रिस्क लोगे उतना जादा रिस दोने होगा लेकिन मैं बस यही बात कहना चाहता हूं कि अगर आपके पास दस लाग रुपे हैं तो पांच लाग रुपे से बिजनेस करके रिस्क में इस वक्त पूरी मार्केट जो तबहा है उसकी वज़ा क्या है लोगों के पास अपने होतें दस लाग वह 15-20 लाग उध कर सके बहुत सारे लोगों को जैसे मैंने कहा मैं उनके साथ रहों के तौरां जो या तो बहुत भागते हैं या बिला फजूल में फजूल की कॉस्टिंग बढ़ा रहे होते हैं अपने लिए और अपने आपको कहते हैं कि हम तो रिस्क लेंगे और फिर बाद में बिजनेस बिल्कुल डाउन हो जाते हैं तो अपको अकल दिये बिल्कुल उसे सोच समझ के इस्तिमाल करके फिर रिस्क लीजिए तो इंशालला आपको फायदा होगा एक्शन जरूर लेना है लेकिन कैल्कुलेटर डिस्क के साथ थैंक्स अलोग